हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल बी Topper में। फ्रेंड, जैसा कि आप लोगों ने थंबनेल और टाइटल में देखा ही होगा दोस्तों, आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं Allahabad high court group C और डी की जो भर्ती आई हुई थी, जिसका आज आखिरी दिन है आवेदन का। जिन लोगों ने आवेदन नहीं किया दोस्तों, आज आवेदन कर सकते हैं। आज छब्बीस तारीख को आज लास्ट डेट है फॉर्म अप्लाई करने का दोस्तों। जिन लोगों ने अप्लाई नहीं किया है जल्दी से अप्लाई कर दीजिए दोस्तों। और आज हम इस वीडियो में बात करने वाले, बहुत सारे क्वेरीज आ रही थी, बहुत सारे कमेंट्स आ रहे थे जब मैंने ये भर्ती आई थी जो पोस्ट किया था वीडियो बना के कि आप लोग अप्लाई कर सकते हैं फॉर्म, तो उसमें बहुत सारी जानकारी लेना चाहते हैं बच्चे कि Allahabad Highcourt की जो ग्रुप और सी, Group-c और ग्रुप डी की भर्ती आई है, Junior Assistant पद पे आई है, नलकूप चालक की आई है और, और ड्राइवर की आई है, तो इनमें काम क्या होता है। खासकर ज़्यादातर Junior Assistant को लेकर बहुत सारे डाउट हैं उनको कि कहाँ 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 पोस्टिंग होती है, किस Highcourt में पोस्टिंग होती है, ज़िले में होती है, न्यायालय में होती है, क्या काम करना पड़ता है, कितनी सैलरी होती है, ठीक है। ये सारी चीज़ें आज मैं इसी वीडियो में क्लियर करने वाला हूँ दोस्तों। और एग्ज़ाम के बारे में बताऊँगी कैसे आपको तैयारी करनी है दोस्तों। और सबसे पहले मैं बताना चाहूँगा कि मैं आज से स्टार्ट कर रहा हूँ Allahabad ग्रुप डी की जो भर्ती आई हुई है, Group-c और ग्रुप डी की, यानी Junior Assistant के लिए। सिलेबस एक ही है सबका। सबसे पहले मैं बता दूं, सिलेबस के लिए भी डाउट है, सिलेबस सबका एक ही रहेगा दोस्तों, ठीक है। आप सभी को सिलेबस का जो है समान हिंदी वगैरह जो कुछ है, आपको एक ही परीक्षा होगी दोस्तों सबके लिए। तो मैं परीक्षा की तैयारी स्टार्ट करने वाला हूँ, प्रैक्टिस सेट अपने चैनल पे करवाऊंगा, ठीक है, टॉपिक वाइज जो सब कुछ मैं करवाऊंगा, तो हमारे चैनल के साथ जरूर जुड़ें दोस्तों। अगर आपने फॉर्म अप्लाई किया है दोस्तों, जिन लोगों ने नहीं किया आज मौका कर दीजिए। तो दोस्तों वीडियो को एंड तक देखिएगा। हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लें आगे की तैयारी करने के लिए। तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं। देखिए यहाँ पर सबसे पहले बात होती है, अगर आपका सिलेक्शन होता है, पहले तो एग्ज़ाम होगा, ठीक है, और उसके बाद अगर आपकी सिलेक्शन होती है तो आपको ज्वाइनिंग फॉर्मेलिटीज़ होगा, ठीक है, स्टार्ट आपका। और ज्वाइनिंग कहाँ से होगा, देखिए ज्वाइनिंग जो लेटर आएगा आपका वो जिस न्यायालय से, जिस न्यायालय में आपकी पोस्टिंग हुई वहाँ से भेजा जाएगा, ठीक है, आपकी ज्वाइनिंग लेटर। उसके बाद में आपको वहाँ जाना है उस, उस डिस्ट्रिक्ट में जहाँ पे आपका ज्वाइनिंग लेटर आया है, जहाँ से वहाँ पे आपको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन किया जाएगा आपका। उसके बाद में डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होने के बाद मेडिकल टेस्ट। अब मेडिकल टेस्ट में आप लोग घबराइए मत, मेडिकल टेस्ट में कुछ खास नहीं होता है, ठीक है, नॉर्मल चीज़ें टेस्ट की जाती है, जैसे आँख की रोशनी वगैरह ये चीज़ सारी चेक की जाती है, तो इसमें कोई भी दिक्कत नहीं आती, सभी लोग सेलेक्ट हो जाते हैं, ठीक है, सबका क्वालिफाई हो जाता है। तो इतनी चीज़ें होने के बाद में दोस्तों आगे का प्रोसेस आपको बात करते हैं। अब सैलरी क्या होती है, ठीक है। देखिए Junior Assistant की यहाँ पर सैलरी की बात किया जाए तो सैलरी स्ट्रक्चर जो है आपने फॉर्म में भी देखा होगा, ग्रेड पे है टू थाउजेंड रुपीज़, ठीक है, दो हज़ार रुपये ग्रेड पे है। और बेस, बेसिक सैलरी की बात किया जाए, यानी मंथली का जो टोटल बनेगा वो है बेसिक जो है इक्कीस इक्कीस हज़ार सात सौ, ठीक है, इक्कीस हज़ार सात सौ आपका बेसिक सैलरी होगा। लेकिन ये इतना ही नहीं, आपके और आगे भी बहुत सारी चीज़ें मिलने वाली हैं। इसमें एच आर ए होता है, यानी कि हाउस रेंट वगैरह भी मिलता है एक्स्ट्रा, चौदह सौ चालीस रुपये हाउस रेंट मिलता है। और सी सी ए ये सारी चीज़ें एक सौ अस्सी रुपये। फिर उसके बाद डीए बेसिक सैलरी का सात परसेंट, यानी बेसिक सैलरी मतलब जो इक्कीस हज़ार सात सौ रुपये मिलेगा उसका सात प्रतिशत आपको डीए के रूप में दिया जाएगा। यानी अगर इक्कीस हज़ार सात सौ का सात प्रतिशत निकाला जाए तो पंद्रह सौ उन्नीस रुपये आपको ये एक्स्ट्रा मिलेंगे। उसके बाद में अगर ओवरऑल आप टोटल किया जाए आपकी सैलरी कितनी बनेगी तो इक्कीस हज़ार सात सौ बेसिक सैलरी, चौदह सौ चालीस रुपये आपके एच आर यानी हाउस रेंट मिलेगा आपको, एक सौ अस्सी रुपये आपको सी सी ए मिलेगा और पंद्रह सौ उन्नीस रुपये आपको डी ए मिलेगा बेसिक सैलरी का सात प्रतिशत जो निकला गया है, ठीक है। और इसको टोटल करने पे बाद में आपको टोटल जो सैलरी बनने वाली है दोस्तों मंथ में वो बनेगी चार चौबीस हज़ार आठ सौ उनतालीस रुपये, ठीक है, ये टोटल बनेगा। उसके बाद में आपका पीएफ यानी डिडक्ट होगा, पीएफ डिडक्ट होगा from basic, from basic salary, not यानी कि टोटल जो बना है आपका चौबीस हज़ार आठ सौ उनतालीस में से नहीं, आपका इक्कीस हज़ार सात सौ में से आपका डिडक्ट होगा, यानी दस प्रतिशत, यानी इक्कीस हज़ार सात सौ का दस प्रतिशत डिडक्ट होगा, ना कि चौबीस हज़ार आठ सौ उनतालीस का। तो अगर इक्कीस हज़ार सात सौ का आपका दस परसेंट निकाला जाए तो आपका इक्कीस सौ सात रुपये माइनस हो जाएगा। तो अगर इक्कीस हज़ार, इक्कीस सौ सत, इक्कीस हज़ार सत्तर रुपये आपका माइनस किया जाए चौबीस हज़ार आठ सौ उनतालीस रुपये में, तो आपका यानी कि आपको मंथली आपको पेमेंट मिल जाएगा इतना। तो ये हो गई सैलरी की बात दोस्तों, सैलरी लगभग सेम रहता है। यहाँ पर अभी एक और डाउट रहता है, देखिए after two years probation period होगा, ठीक है, यानी कि दो साल आपको जहाँ पे पहली पोस्टिंग लगी उसके दो साल के बाद में आपको इंक्रीमेंट मिलेगा। इंक्रीमेंट मतलब होता है कि आपकी सैलरी बढ़ाई जाएगी धीरे धीरे। तो इक्कीस सौ सात, इक्कीस हज़ार सात सौ रुपये आपकी पहली दो, पहले दो हस, दो साल तक रहेगी इक्कीस हज़ार सात सौ। उसके बाद में ऊपर जो जोड़ के आपको चौबीस हज़ार वो टोटल मिलने वाले हैं। लेकिन यहाँ पर बेसिक सैलरी की बात की जा रही है कि बेसिक सैलरी आपकी कितनी रहेगी, बाकी वो तो उतना ही मिलेगा जो एच आर बताया है और सी सी ए मत बताया, ये सारी चीज़ें उतनी ही रहेगी। तो आप जोड़ेंगे तो उतना ही रहेगा, केवल बेसिक सैलरी यहाँ पर बढ़ती रहेगी आपकी, उसी हिसाब से आपका सैलरी बढ़ जाएगा। तो उसके बाद आपका दो साल के बाद में आपको बाईस बाईस हज़ार चार सौ मिलने लगेगा, ठीक है, बाईस हज़ार चार सौ बेसिक सैलरी मिलने लगेगा, प्लस जो बाकी चीज़ें बताएं वो मिलने लगेगी आपको। उसके बाद में ऐसे ही दो दो साल पे आपकी, यानी कि आपका दो दो साल पे आपका सैलरी इंक्रीज होता रहेगा। फिर उसके बाद में तेईस हज़ार दो सौ हो जाएगा बेसिक सैलरी, ऐसे ही आपका इंक्रीज होता रहेगा। तो आपका टोटल यानी कि आप ऐसे ही बढ़ता रहेगा सैलरी और आपका अच्छी खासी एक सैलरी मिलने लगेगी धीरे धीरे। उसके बाद में आपको प्रमोशन की बात किया जाए, यहाँ पर Junior Assistant की बात कर रहा हूँ मैं पर्टिकुलर, तो आठ साल के बाद पहला प्रमोशन होगा ग्रुप ग्रे पे, ग्रेड पे अट्ठाईस सौ का, ठीक है, यानी तब आपका जब आपका आठ साल के बाद में पहला प्रमोशन होगा ग्रेड पे, तब आपका अट्ठाईस सौ हो चुका होगा। जो मैंने बताया नहीं कि आपका दो साल के बाद में आपका बढ़ता रहेगा बेसिक सैलरी, तो आपका अट्ठाईस सौ तब तक पहुंच चुका होगा जब आप आठ साल बाद में आपका प्रमोशन होगा, ठीक है। उसके बाद में दस साल के बाद ग्रेड पे अट्ठाईस सौ से बढ़ के, यानी कि दस साल के बाद अट्ठाईस सौ से बढ़ के बयालीस सौ कर दिया जाएगा, ठीक है। उसके बाद में फिर छः साल के बाद, यानी कि दस साल बीतने के बाद, दस साल बीतने के बाद छः साल के बाद, यानी सोलह साल अगर टोटल किया जाए तो सोलह साल के बाद ज्वाइनिंग के बाद 16 साल के बाद आपका बयालीस सौ रुपये हो जाएगा, सॉरी बयालीस सौ से बढ़ के छियालीस सौ कर दिया जाएगा, यानी आपका बयालीस सौ हो जाएगा, अट्ठाईस सौ से अट्ठाईस सौ से बयालीस सौ हो जाएगा दस साल के बाद, और दस साल के बाद छः साल और जब आप करने काम करेंगे तो आपको बयालीस सौ से बढ़ाकर छियालीस सौ ग्रेड पे कर दिया जाएगा, यानी कि आपका बेसिक सैलरी बढ़ता ही जाएगा। उसके बाद में आगे आपका इसके बाद रिटायर हो जाएंगे आप, ठीक है। इसके बाद आपका तब तक आप रिटायर की ओर हो जाएंगे, तो आपको रिटायर कर दिया जाएगा। उसके अंदर काम क्या करना होता है, यहाँ पर सबसे बड़ी बात, बहुत सारी चीज़ लोग पूछते हैं कि काम क्या होता है Junior Assistant में, कहाँ पोस्टिंग होती है, क्या कार्य करना होता है, किस कार्यालय में कार्य मिलता है अनुभाग में, क्योंकि Highcourt में बहुत सारे अनुभाग होते हैं, तो कोई ज़रूरी नहीं है कि आपका एक ही पोस्ट हो वहीं आपको दे दिया जाए, बहुत सारी जगह आपको पोस्ट कर किया जा सकता है। तो देखिए उत्तर प्रदेश के किसी भी जिला न्यायालय में आपका ज्वाइनिंग हो सकता है, ठीक है। जिला न्यायालय में किसी भी आपके भी डिस्ट्रिक्ट में हो सकता है, कहीं भी हो सकता है पूरे उत्तर प्रदेश में, ठीक है, भेजा जा सकता है आपको। कराता केवल High Court, Allahabad high court है, लेकिन भेजा आपको कहीं भी जा सकता है। तो ये ना सोचिए कि आपका Allahabad में ही पोस्टिंग होगी। फिर उसके बाद में आपको छः अनुभागों में किसी एक अनुभाग में ज्वाइनिंग होगी, ठीक है। तो आप छः अनुभागों की बात कर लिया जाएगा। देखिए पहला अनुभाग जो है कंप्यूटर सेंटर अनुभाग में हो सकता है आपकी पोस्टिंग, कॉपिंग सेंटर अनुभाग में हो सकता है। देखिए कंप्यूटर सेंटर में आप कंप्यूटर से रिलेटेड जो भी कार्य होते हैं वो सारे आपको संभालने होंगे। कॉपिंग सेंटर में होता है ये कि जैसे कोई भी आपको कॉपी फोटो कॉपी करके कोई आगे बढ़ाना है, किसी अधिकारी को देना है या आपको न्यायालय में पेश करवाना है, तो उसको आपको कॉपी करना है, आपको फोटो स्टेट करना है और उसको मोहर लगाना है, ये सारी चीज़ें करके आपको भिजवाना है वहाँ पर, ठीक है, जो वहाँ पर ले जाता है न्यायालय में। तो ये काम आपको करना होगा। बिलिंग सेक्शन में आपको अनुभाग मिल सकता है, बिलिंग बिल सेक्शन अनुभाग में मिल सकता है आपको, नजारत अनुभाग में मिल सकता है और कोर्ट अनुभाग में भी मिल सकता है आपको। तो ये सारी चीज़ें आपकी यानी कि जॉब से रिलेटेड है कि आपकी कहाँ पोस्टिंग होने वाली है या आपकी हो सकती है अगर आप ज्वाइन Junior Assistant का क्रैक करते हैं एग्जाम। आगे बढ़ते हैं। देखिए अब सबसे बड़ी बात यहाँ पर सबसे ज़्यादा डाउटफुल है कि Paid Apprentice क्या होता है। देखिए जब आपने आप फॉर्म अप्लाई किया होगा Allahabad Highcourt का, तो जब Junior Assistant के पद का आप फिल फॉर्म खुला होगा तो वहाँ पर Junior Assistant के नीचे आपको एक लिखा आपको सेलेक्ट करने का ऑप्शन दिया गया होगा कि Paid Apprentice, तो बहुत से लोगों ने किया होगा, ठीक है। तो देखिए लोग बहुत सारी डाउट है कि ये होता क्या है आखिर, उनको पता नहीं था, जब फॉर्म भरने लगा तो उन्होंने कर दिया होगा। लेकिन देखिए ग्रेड पे उन्नीस सौ होता है इसका, ठीक है, फिक्स्ड। इसके बाद में आगे बताएंगे होता क्या है एक्चुअली। देखिए इनका जो ग्रेड पे होता है वो होता है उन्नीस सौ रुपया, ठीक है। और Junior Assistant की सैलरी से करीब डेढ़ सौ रुपये सॉरी पंद्रह सौ रुपये कम होती है इनकी सैलरी, ठीक है। जो होगा Junior Assistant का उनसे केवल पंद्रह सौ रुपये कम इनकी सैलरी होती है, बाकी सब कुछ सेम होता है, ठीक है इनका। आगे बढ़ते हैं। देखिए Paid Apprentice का कार्य क्या होता है, ठीक है। जो कार्य Junior Assistant करता है वही कार्य Paid Apprentice करता है, इनके कार्यों में कोई अंतर नहीं होता, यानी कि सब कुछ सेम होता है, ठीक है दोस्तों। बस सिर्फ इनका केवल पेमेंट इनका पंद्रह सौ रुपये उन Junior Assistant से कम होता है मंथली में, ठीक है। तो बस और सारे कार्य एक ही होते हैं दोनों लोगों का, बस ये होता है। लेकिन हाँ Paid Apprentice का प्रमोशन होकर बाद में वो Junior Assistant के पद पे आ सकते हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, देखिए Paid Apprentice प्रॉब्लम क्या होती है, ठीक है। अब आपको डाउट होगा कि आखिर ये है क्या। देखिए दो साल के प्रोबेशन पीरियड के बाद भी इंक्री इंक्रीमेंट नहीं मिलता है, यानी कि इनको, किनको, Paid Apprentice को। Junior Assistant को दो, दो साल के बाद मैंने बताया नहीं कि आपको दो साल के बाद में आपका जो बेसिक सैलरी है उसको बढ़ता रहेगा, आपका इक्कीस सौ, इक्कीस सौ, इक्कीस सौ सत्तर से तेईस सौ कुछ हो जाएगा, फिर चौबीस से फिर आपका दस साल तक अट्ठाईस सौ हो जाएगा, उसके बाद में सोलह साल के बाद बयालीस सौ, बयालीस सौ के बाद छियालीस सौ कर दिया जाएगा। लेकिन Paid Apprentice का जो पहला दो साल होता है तो उनका नहीं बढ़ता है, आपको कोई इंक्रीजमेंट नहीं होता है उनका, जब तक कि ये Junior Assistant के पद पर प्रमोट ना हो जाएँ, यानी कि उनका प्रमोशन होकर Junior Assistant जब तक नहीं हो जाएँगे तब तक उनकी सैलरी में कोई इंक्रीज नहीं होगा, ठीक है, उनका सैलरी नहीं बढ़ाया जाएगा, वही रहेगा जो इनका पे स्केल ज्वाइनिंग के टाइम था, ठीक है। आगे देखिए, जब ये Junior Assistant के पद पर प्रमोट हो जाएँगे तो इनका ग्रेड पे दो हज़ार कर दिया जाएगा, उन्नीस से दो हज़ार कर दिया जाएगा, इंक्रीमेंट मिल, मिलना शुरू हो जाएगा और इंक्रीमेंट भी मिलना शुरू हो जाएगा। इंक्रीमेंट क्या था, देखिए इंक्रीमेंट वो था जो मैंने बताया था एचआर और ये सारी चीज़ें उनको भी मिलनी स्टार्ट हो जाएगी। ऐसा कोई Highcourt में रूल नहीं है कि इतने साल बाद पेड इन अप्रेंटिस को Junior Assistant के पद पर नियुक्त कर दिया जाएगा, यानी कोई ऐसा वो नहीं है नियम कि आपको दो साल यानी फिक्स नहीं है कि दो ही साल बाद आपको बना दिया जाएगा Junior Assistant के, या पाँच साल लग जाएँगे, आपको दस साल भी लग सकते हैं, बारह साल भी लग सकते हैं, उसका कोई पता नहीं है, ठीक है। लेकिन जब भी आप बनेंगे तब आपका उनका सेम कर दिया जाएगा पेड। आगे देखिए Paid Apprentice प्रॉब्लम जो आपका था ये मैंने बता दिया था। देखिए जबकि इनके ज्वाइनिंग लेटर में ये स्पष्ट रूप से लिखा होता है, यानी Paid Apprentice का जो ज्वाइनिंग लेटर आता है उनके में साफ-साफ लिखा होता है कि यदि उस जिला न्यायालय में Junior Assistant इनकी ज्वाइनिंग हो रही है, यदि Junior Assistant का पद खाली है तो इन्हें Junior Assistant के पद पर ज्वाइनिंग कराया जाए। यानी कि अगर जिस, जिस जिले में इनकी पोस्टिंग हो रही है, अगर वहाँ पे Junior Assistant का पद खाली है, यानी प्रमोशन हो रहा है, यानी कि तबादला हो रहा है, तो वहाँ Junior Assistant के पद पर इनको नियुक्त कर दिया जाए। जबकि मृतक आश्रित को Junior Assistant के पद पर ज्वाइनिंग कराया जाता है, यानी कि सीधे ज्वाइनिंग करा दिया था। अगर कि कोई, अ, किसी क्लर्क का की मौत हो जाती है दुर्घटनाग्रस्त, तो उनको मृतक आश्रित को उनका सीधा डायरेक्ट उनके पोस्ट पे नियुक्त कर दिया जाता है। आगे बढ़ते हैं, देखिए कार्य का समय क्या होता है। कार्य का समय होता है सुबह साढ़े नौ बजे आना है और पाँच साढ़े पाँच बजे शाम को जाना है। वर्कलोड अधिक होने, होने के कारण सात से साढ़े सात बज जाता है शाम तक आप लोग पहुंच पाते हैं घर। तो इस तरीके से ये जॉब प्रोफाइल थी पूरी दोस्तों इसकी। और सिलेबस मैं जल्द आपको बता दूंगा। आज शाम को जब मैंने पह-, जब मैं पहली वीडियो डालूंगा समान ज्ञान या समान हिंदी का, उसमें आपको डिटेल में बता दूंगा कि क्या है, या आप हमारे कमेंट बॉक्स में कमेंट करिए तो हम चैप्टर वाइज भी आपको बता देंगे कौन कौन से टॉपिक पढ़ने हैं आपको समान ज्ञान में, हिंदी में सारी चीज़ें आपको क्लियर कर दूंगा दोस्तों। और तैयारी करने के लिए अगर जिन लोगों ने फॉर्म नहीं डाला आज लास्ट डेट है, डाल सकते हैं, और जो लोग डाल चुके हैं वो तैयारी स्टार्ट कर दी, क्योंकि ज़्यादा से ज़्यादा दो महीने के बाद में पेपर आपका हो जाएगा। ये ज़्यादा से ज़्यादा आपके पास दो महीने टाइम है, इससे ज़्यादा भी हो सकते हैं, लेकिन मिनिमम दो महीने टाइम है, ठीक है आपके पास। तो आप लोग तैयारी स्टार्ट कर दीजिए, हमारे चैनल के साथ जुड़ जाइए। हम ज-, आज ही से स्टार्ट कर रहे हैं Allahabad Highcourt का Junior Assistant, नलकूप चालक, ड्राइवर, सारे का सिलेबस एक ही है, तो आप लोग एक ही साथ आके पढ़ा, पढ़ाई कीजिएगा दोस्तों हमारे साथ, और आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप को भी ज्वाइन कर सकते हैं, वहाँ पर मैं नोट्स और पीडीएफ वगैरह भी भेजता रहता हूँ. तो दोस्तों thank you for watching. अगर जानकारी आपको मिली हो और आपको हेल्पफुल वीडियो लगी हो तो प्लीज़ इसको शेयर जरूर कीजिएगा अपने दोस्तों के साथ. वीडियो पसंद आए तो लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा.